रेलवे सौ रुपये में देगा यूनिक कार्ड, सताईस लाख कर्मियों पेंशनर्स को फ्री इलाज। तो दोस्तों ये खबर आप लोगों के पास भी पहुंच गई होगी और हमारे पास भी इसकी कटिंग आई है, ये कोई न्यूज़पेपर है। तो क्या ये बात सही है और रेलवे अभी क्या हेल्थ केयर नीति में बदलाव करने जा रहा है, तो आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Technical Ravi में। तो हर बार की तरह आज भी हम आपके लिए नया अपडेटेड वीडियो लेके आए हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बताएंगे कि अभी फ़िलहाल जो एक हेल्थ केयर नीति का एक हमारे पास कटिंग आया कि रेलवे एक नई हेल्थ केयर नीति तत्काल प्रभाव से लागू करने जा रहा है। क्या है ये हेल्थ केयर नीति और क्या इसमें सुविधा है, तो उस पर चर्चा करेंगे। तो वीडियो में आज आप, आप लास्ट तक जोर से बने रहिए, ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं होगा, मैक्सिमम दो से तीन मिनट का होगा, ठीक है। तो जब हम इसके नीचे चलेंगे तो दोस्तों इसमें बताया गया है कि रेलवे ने हेल्थ केयर नीति में बड़ा बदलाव किया है। रेलवे अपने कर्मचारियों और उनके आश्रितों और पेंशनर्स को unique medical identification UMID card जारी करेगा। इस कार्ड के जरिए बिना किसी रेफरल के रेलवे के चिन्हित अस्पतालों, मतलब जो भी पैनल में है रेलवे में, रेलवे के जो पैनल में है हॉस्पिटल, उसमें आप बोलते हैं कि डायरेक्ट जाके आप वहाँ भी इलाज करा सकते हो। पहले रेफरल की जरूरत पड़ती थी, आप रेलवे में जाते थे, रेलवे कहता था कि भाई आपने बताया ये प्रॉब्लम है, तो फिर वो जाके बड़ी मुश्किल से, और वो जो इस जो रेलवे के पैनल में हॉस्पिटल में उसमें डॉक्टर रेफर करते थे, या फिर जिसमें जब जानकारी होती थी डॉक्टर की उसमें करते थे। ऐसा ये बात कटिंग में बोला गया है, लेकिन ऐसा रियल में भी था, लेकिन जल्दी से पहले रेफरल नहीं करते थे, ठीक है। तो आप बोल रहे हैं कि वो सिस्टम बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया है। रेलवे सौ रुपये में कार्ड बनाएगा जिसमें UMID number होगा, उसके ज़रिए आप डायरेक्ट हॉस्पिटल में जाके जो भी पैनल में है उसमें जाके आप अपना इलाज करा सकते हो बिना कोई रेफरल। और इसमें नीचे लिखा गया है twenty five AIIMS, P G I, P G I M E R Chandigarh, J I P M R Puducherry, NIMHANS Bengaluru की O P D, I P D में मुफ्त में इलाज होगा। तो दोस्तों ये बोल रहे हैं कि एम्स भी हैं और कुछ और भी चिन्हित जो हॉस्पिटल हैं, तो इनमें भी उस कार्ड से फ्री में इलाज होगा। तो दोस्तों बहुत ही अच्छी बात है, और यदि यह लागू होता है तो ये मान लो कि रेलवे कर्मचारियों के लिए बहुत बड़ी ये एक सौगात है, मतलब बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है बल्कि। और अभी बोले कि रेलवे के जो सेवारत कर्मचारी हैं और पेंशनर्स हैं को health management information system H M I S, H M I S के ज़रिए उनके आग्रह करने पर कार्ड मुहैया कराया जाएगा। मतलब ये कोई जो एक हेल्थ मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम कोई पोर्टल मान लो या फिर कुछ ऐसा सिस्टम बना रहे हैं कि जिनके उनके आग्रह करने पे मतलब और कार्ड मुहैया मुहैया कराया जाएगा, मतलब बनाया जाएगा। इसे कर्मचारी पेंशनर्स के डिजी लॉकर में रखा जाएगा। आपको पता होगा डिजी लॉकर एक ऐप है और उसमें हम अपने जो भी डॉक्यूमेंट है, जो भी दस्तावेज उसको स्टोर कर सकते हैं और वो मान्य रहता है। मतलब वो आपको फिजिकल कॉपी दिखाने की जरूरत नहीं पड़ती, आपने डिजी लॉकर में दिखा दिया मतलब वो मान्य है, तो उसमें रखा जाएगा। HRMS app पर संबंधित कर्मचारी पेंशनर्स की प्रोफाइल पर भी कार्ड उपलब्ध होगा, ठीक है। और दोस्तों नीचे बोला गया है कि कार्ड नहीं होने पर UMID number से भी इलाज, मतलब ज़रूर नहीं कि यदि आपके पास कार्ड है नहीं है और आप Empanelled Hospital में चले गए, पैनल वाले हॉस्पिटल में, तो वहाँ पे आपके पास कार्ड नहीं है तो भी आप UMID number बता दोगे तो बोलते हैं कि उससे भी इलाज हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों ये कटिंग थी, तो अभी कितनी इसमें सच्चाई है, क्योंकि ये चीज़ पहले भी हमने देखा था कि कुछ साल पहले भी ऐसा बोला गया था, लिस्ट भी आई थी एक, बोला ये ये हॉस्पिटल है, इनमें आप डायरेक्ट जाके इलाज करा सकते हो, कोई रेफरल की ज़रूरत नहीं है। और अभी भी ये कटिंग में भी आई है और हमने न्यूज़ में भी सुना है। तो कितना हद तक सही है ये तो आने वाले समय में पता लगेगा। बाकी ऐसा हो जाएगा तो बहुत अच्छा काम है सभी हमारे रेलवे भाइयों के लिए और उनके आश्रितों के लिए, पेंशनर्स के लिए बहुत ही बढ़िया काम हो जाएगा। क्योंकि अभी जो सिस्टम हम देख रहे हैं रेलवे में, रेफरल नहीं करते हैं, अब आप आराम से बिना रेफरल जाओगे और अपना इलाज करा पाओगे। तो बहुत, मुझे तो दोस्तों ये नीति यदि लागू होती है, ऐसा लागू होता है तो बहुत अच्छा है। और आपके हिसाब से यदि ये लागू होता है तो आपका क्या व्यू है, आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो ठीक है दोस्तों, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.